Hello traders, I hope आप लोगों के लिए ये करेंट वीक बहुत ही ज़्यादा अच्छा बीता होगा। तो सबसे पहले तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग बता दीजिए कि ओवरऑल आप लोगों के लिए ये वीक कैसा रहा है। इस वीक के अंदर traders MONDAY को हम लोगों के सात intraday स्टॉक में टारगेट अचीव हुए थे। Ambuja cements, Wipro, Kotak bank, Laurus labs, KNR construction, Shriram pipe और जीएमआर इंफ्रा। और सिर्फ एक intraday स्टॉक यानी कि सन फार्मा में हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ था। इसी प्रकार से ट्यूसडे को हम लोगों का पांच intraday स्टॉक में टारगेट अचीव हुआ था, Confidence Petro, HBL power, Sun TV, ITC और एशियन पेंट में। और traders ट्यूसडे के दिन हम लोगों का एक भी स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ था। साथ ही में बात करें वेडनेसडे का, तो वेडनेसडे को भी हम लोगों ने पांच intraday स्टॉक में टारगेट को अचीव किया था और वो स्टॉक थे एबी कैपिटल, जबल फूड, ब्रिटानिया, सिप्ला और कोटक बैंक। और वेडनेसडे के दिन भी हमारा एक भी intraday स्टॉक में स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ था। बात करें थर्सडे का, तो थर्सडे को traders हम लोगों का आठ आठ intraday स्टॉक में टारगेट अचीव हुआ था, जो कि थे Berger paint, Ramco cements, Wipro, Adani port, Jindal steel, Dornier, Triveni और इंडसइंड बैंक। इन सब का चार्ट एनालिसिस traders आप लोग देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके। साथ ही में थर्सडे के दिन हमारा दो स्टॉप लॉस भी हिट हुआ था, अपोलो टायर और पीएफसी के अंदर में। और बात करें आज का, तो आज भी पांच पांच intraday स्टॉक में हमारा जो टारगेट है वो सक्सेसफुली अचीव हुआ है। सबसे पहला intraday स्टॉक था जेएसडब्ल्यू स्टील, इसके अंदर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिला, फिर ये हल्का सा रीटेस्ट किया और बहुत ही इजीली हमारे फर्स्ट टारगेट को अचीव किया है। हमारा दूसरा intraday स्टॉक था एचसीएल टेक, आज देख सकते हैं कि हल्का सा ये गैप अप ओपनिंग दिया था, फिर ये यहाँ पर रीटेस्टिंग किया और बहुत ही सक्सेसफुली हमारे टारगेट को अचीव किया है। थर्ड intraday स्टॉक था चोला फिन, इसके अंदर भी हम लोग को आज एक बहुत ही शानदार ब्रेकआउट देखने का मौका मिला और ये भी अपने सारे टारगेट्स को आज बहुत ही सक्सेसफुली अचीव करते हुए नजर आया है। मेरा अगला intraday स्टॉक था आज के लिए हिंदुस्तान यूनिलीवर। हालांकि इसको मैं as a successful intraday trade की तरह काउंट नहीं करता, लेकिन आप ही में से कुछ लोगों ने मुझे मैसेज करके बताया कि हिंदुस्तान यूनिलीवर के अंदर उन लोगों ने प्रॉफिट को जनरेट किया है। अगर हम लोग इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर देखेंगे तो आज ये हल्का सा गैप डाउन ओपनिंग दिया था, फिर ये बहुत ही खूबसूरती से अपने इसी लेवल को रीटेस्ट किया और इसके बाद इसके अंदर भी हमारे सारे टारगेट्स अचीव होते हुए नजर आए हैं। आज के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक था हिंदुस्तान कॉपर। इसके अंदर भी traders हम लोग देख सकते हैं कि मॉर्निंग सेशन में हम लोग को बहुत ही सुंदर सा ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था, फिर ये अपने इसी लेवल को रीटेस्ट करने के लिए आया और उसके बाद बहुत ही सक्सेसफुली अपने फर्स्ट टारगेट को अचीव करते हुए नजर आया है। और उसके बाद traders हम लोग को इसके अंदर बहुत ही ज्यादा मोमेंटम देखने का मौका नहीं मिला और ये पूरे दिन एक कंसोलिडेशन में ही हम लोग को मूव करते हुए नजर आया है। आज भी traders HDFC life हमारे लिए एक लूजिंग intraday ट्रेड साबित हुआ है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि थोड़ा सा गैप डाउन ओपनिंग दिया था, फिर ये अपने लेवल्स को फिर से रीटेस्ट किया और फिर हम लोग को 10 बजे के आसपास में प्रॉपर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिला था, लेकिन उसके बाद इसके अंदर कुछ खास मोमेंटम हम लोग को देखने के लिए नहीं मिला और ये जाकर के हमारे स्टॉप लॉस को हिट कर गया है। हालांकि इसके ऊपर भी मैंने आप लोगों को अपने TELEGRAM CHANNEL पर अपडेट प्रोवाइड कर दिया था और आप लोगों को क्लियरली बताया था कि एचडीएफसी लाइफ अब थोड़ा सा रिस्की लग रहा है, तो जो लोग भी इस ट्रेड के अंदर है वो लोग इस ट्रेड से एग्जिट कर सकते हैं। तो अगर इस अपडेट के कारण किसी का भी स्टॉप लॉस हिट होने से बचा होगा तो मुझे जानकर बहुत ही ज्यादा अच्छा लगेगा। तो आज टाटा पावर के अंदर भी हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला था, लेकिन मार्केट कंडीशंस के कारण हम लोग को इसके अंदर बहुत ही बड़ा मोमेंटम तो जनरेट होता हुआ नजर नहीं आया है। तो जिन लोगों ने भी इसके अंदर कोई भी ट्रेड आज अपना इनिशिएट किया होगा, उन लोगों ने इस ट्रेड के अंदर कॉस्ट टू कॉस्ट या फिर हल्का सा प्रॉफिट में ही एग्जिट लिया होगा। तो ओवरऑल ट्रेडर्स बात करें तो इस वीक में 30 Intraday स्टॉक में हम लोगों का टारगेट अचीव हुआ है, जिसकी एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ अपने यूट्यूब चैनल पर किया था और सिर्फ चार Intraday स्टॉक में हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ है। तो अगर ओवरऑल एक्यूरेसी का बात करें तो वो कहीं ना कहीं 85 टू 88% के बीच में निकल करके आ रही है। और अगर आप लोगों को यकीन नहीं है तो आप लोग मेरे प्रीवियस वीडियोस को देख सकते हैं। तो ट्रेडर्स बहुत ही ज्यादा मेहनत लगती है आप लोगों के लिए इतने बेहतरीन Intraday stocks को खोजने के लिए। तो I hope आप सभी लोगों को मेरी एनालिसिस के साथ साथ जो एक्यूरेसी रही है इस वीक की वो पसंद आ रही होगी। तो इसीलिए मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही में अगर चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को भी ट्रेडर्स जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप लोगों से इस तरह की बेहतरीन एनालिसिस मिस ना हो पाए। इसके साथ साथ ट्रेडर्स अगर आप लोग चाहे तो मेरे फ्री TELEGRAM CHANNEL को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर भी मैं आप लोगों के साथ लाइव मार्केट में कुछ Intraday अपडेट्स साथ ही में कुछ Intraday चार्ट एनालिसिस भी शेयर करता हूँ। जैसे कि आज भी मैंने यहाँ पर आप लोगों के साथ दो बज के नौ मिनट पर H D F C A M C का चार्ट एनालिसिस शेयर किया था, वो भी प्रॉपर लेवल्स के साथ में। और फिर H D F C A M C के अंदर हम लोग को एक बहुत ही अच्छे वॉल्यूम के साथ में ब्रेकआउट देखने का मौका मिला। फिर यहाँ पर ये बहुत ही अच्छी तरह से रीटेस्टिंग किया और फिर एक शानदार मोमेंटम इसके अंदर जनरेट होता हुआ नजर आया है। तो ट्रेडर्स आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि क्या आप लोगों ने H D F C A M C के अंदर आज कोई भी ट्रेड इनिशिएट किया था या फिर मिस कर गए थे। इसी के साथ ये भी जरूर बताइएगा कि आज आप लोगों ने कौन-कौन सी Intraday stocks के अंदर अपने ट्रेड को प्लेस किया था। पर्सनली ट्रेडर्स आज मुझे H D F C A M C और चोला फिन के अंदर ट्रेड करके बहुत ही ज्यादा मजा आया और इसी तरह का मोमेंटम जब हम लोग ट्रेडर्स कैच आउट करते हैं लाइव मार्केट के अंदर में तो इससे हमारा जो कॉन्फिडेंस रहता है वो अलग ही लेवल पर पहुंच जाता है। और यही सारी ऐसी ट्रेड्स होती हैं जो हम लोग को यकीन दिलाती हैं कि सिर्फ एक अच्छे टेक्निकल एनालिसिस से आप लोग Intraday ट्रेडिंग के अंदर प्रॉफिटेबल बन सकते हैं। तो चलिए ट्रेडर्स अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं उन स्टॉक्स को जिसे आप लोग मंडे के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं। तो मंडे के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला Intraday स्टॉक रहेगा डीबी रियल्टी, क्योंकि इसके अंदर आप लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को inverse head and shoulder pattern create होते हुए नजर आ रहा है। साथ ही में ट्रेडर्स अगर हम लोग देखें तो स्टॉक जो है वो अपने ऑल टाइम हाई के आसपास में आकर के ट्रेड कर रहा है। एक अच्छे वॉल्यूम के साथ में हम लोग को इसके अंदर बाइंग स्ट्रेंथ भी देखने के लिए मिल रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस नेकलाइन को ब्रेक करता है, इसके ऊपर अच्छे से सस्टेन कर जाता है, तो एक अच्छा खासा Intraday मोमेंटम हम लोग को इसके अंदर कैच करने के लिए मिल सकता है। मंडे के लिए मेरा दूसरा Intraday स्टॉक रहेगा हिंदुस्तान ऑयल। हिंदुस्तान ऑयल के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही अच्छे खासे फॉलिंग प्रेशर क्रिएट होने के बाद ये जो स्टॉक है वो खुद को बहुत ही अच्छी तरह से इस रेक्टेंगल पैटर्न में कंसोलिडेट कर रहा है। और आज के दिन ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही अच्छे वॉल्यूम के साथ में यहाँ पर हम लोग को बाइंग स्ट्रेंथ देखने के लिए मिला है। स्टॉक 161 से लेकर के 172 तक के हाई को टच करते हुए आज दिखा है। तो इसीलिए अगर यही मोमेंटम मंडे को भी कंटिन्यू रहता है तो हम लोग को इसके अंदर भी एक अच्छा खासा Intraday मूव कैप्चर करने के लिए मिल सकता है, अगर ये अपने इस लेवल को ब्रेक कर देता है तो। मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा E I H hotels. E I H hotels के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को head and shoulder pattern create होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक के अंदर आज भी हम लोग देखें तो एक बहुत ही अच्छे वॉल्यूम के साथ में यहाँ पर हम लोग को फॉलिंग होते हुए दिख रहा है। तो अगर ये मोमेंटम मंडे को भी कंटिन्यू रहता है और स्टॉक अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है, जहां पर हम लोग देख सकते हैं कि ऑलरेडी ये बहुत बार सपोर्ट ले चुका है, तो उस केस में हम लोग को इसके अंदर भी एक अच्छा खासा Intraday मोमेंटम कैच करने के लिए मिल सकता है। मंडे के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा H S C L। H S C L के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन मैंने ड्रॉ किया हुआ है वो बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। स्टॉक पहले बार बार आकर के यहीं पर सपोर्ट लेते हुए हम लोग को नजर आ रहा था, फिर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला और आज बहुत ही अच्छे वॉल्यूम के साथ में इसके अंदर भी हम लोग देख सकते हैं कि लास्ट के Intraday सेशन में बाइंग स्ट्रेंथ क्रिएट होते हुए नजर आया है। तो ऐसे में स्टॉक अगर अपने इस नेकलाइन को ब्रेक करता है, इसके ऊपर अच्छे से सस्टेन कर जाता है, तो एक अच्छा खासा Intraday मोमेंटम हम लोग को इसके अंदर भी कैच करने के लिए मिल सकता है। मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा टाटा पावर। टाटा पावर को ट्रेडर्स हम लोग फिर से मंडे के लिए अपने रडार पर रखने वाले हैं, क्योंकि अभी भी इसके अंदर कोई खास वायलेशन होते हुए हम लोग को नजर नहीं आया है। तो इसीलिए अगर यहाँ पर फिर से हम लोग को ब्रेकडाउन होते हुए नजर आता है तो एक अच्छा खासा Intraday फॉल इसके अंदर भी कैच करने के लिए मिल सकता है, क्योंकि ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हेड एंड शोल्डर पैटर्न इसके अंदर भी क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। तो इसका भी लेवल्स मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है, आप लोग जरूर इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। तो अभी तक ट्रेडर्स वीडियो के अंदर हम लोगों ने लोअर प्राइस रेंज के Intraday स्टॉक को डिस्कस कर लिया है। तो अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों को याद दिलाना चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इसी के साथ अगर आप लोग stockmarket न्यूज से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो चैनल की मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं सिर्फ एटी नाइन रुपीज पर मंथ के ऑफर प्राइस पर। और जितने भी लोग चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन करते हैं उन सभी लोगों को व्हाट्सएप stockmarket न्यूज ग्रुप में जुड़ने का मौका मिलेगा। साथ ही में ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि लोअर प्राइस रेंज के Intraday स्टॉक को खोजने में और भी ज्यादा दिक्कत होती है, क्योंकि मुझे वैसे स्टॉक्स को खोजना होता है जहां पर हम लोग मैक्सिमम टू परसेंट तक के टारगेट को अचीव कर सके। अगर आप लोग ध्यान से देखिएगा तो देख सकते हैं कि डीबी रियल्टी के अंदर पहला टारगेट ही वन परसेंट के आसपास में है और सेकंड टारगेट हम लोग का टू परसेंट का है। सिमिलरली आप लोग देख सकते हैं कि इसके अंदर भी हमारा जो फर्स्ट टारगेट है वो वन परसेंट के अराउंड में है, सेकंड टारगेट यहाँ पर टू परसेंट का है। ई I H hotel के अंदर भी ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि दो सौ का स्टॉक है, पहला टारगेट ही दो रुपए का है। तो बहुत ही ज्यादा मेहनत लगती है आप लोगों के लिए high momentum lower price range के Intraday stocks खोजने में। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग इसी तरह से अपने सपोर्ट को जरूर बनाए हुए रखिएगा। वीडियो में ट्रेडर्स आगे बढ़ते हैं, अब कुछ हायर प्राइस रेंज के Intraday स्टॉक को डिस्कस कर लेते हैं। तो मंडे के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए एज ए रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है। साथ ही में यहाँ पर अगर आप लोग ध्यान से देखिएगा तो आप लोगों को एक बहुत ही खूबसूरत सा कप और हैंडल पैटर्न भी क्रिएट होते हुए नजर आएगा। साथ ही में ट्रेडर्स अगर हम लोग इसी सेम ग्राफ को वन आवर के टाइम फ्रेम पर एनालाइज करेंगे तो देख सकते हैं यही ट्रेंड लाइन इसके लिए ऑलरेडी पहले भी रेजिस्टेंस का काम कर चुका है। तो इसीलिए अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा Intraday मोमेंटम हम लोग को इसके अंदर कैच करने के लिए मिल सकता है, क्योंकि आज वैसे भी ऑटो सेक्टर में हम लोग को एक अच्छा खासा बाइंग स्ट्रेंथ देखने के लिए मिला है। मंडे के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा अडानी पोर्ट। अडानी पोर्ट के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए एज अ क्रूशियल सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। साथ ही में ट्रेडर्स अगर आप लोग यहाँ पर ध्यान से देखिएगा तो इसके अंदर भी एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को इनवर्स कप और हैंडल पैटर्न भी क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस नेकलाइन को ब्रेक करता है जहां पर ऑलरेडी ये बहुत बार सपोर्ट ले चुका है, तो इसके अंदर भी हम लोग को एक अच्छा खासा फॉलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए नजर आ सकता है। कल के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा टैनला। टैनला के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रेजिस्टेंस का रोल प्ले कर रहा है। आज इसके अंदर भी हम लोग को एक अच्छे वॉल्यूम के साथ में बाइंग स्ट्रेंथ देखने के लिए भी मिला है और साथ ही में यहाँ पर हम लोग को एक बहुत ही खूबसूरत सा inverse head and shoulder pattern भी देखने के लिए मिल रहा है। तो ऐसे में अगर ये मंडे को अपने इस नेकलाइन को ब्रेक करता है, इसके ऊपर अच्छे से सस्टेन कर जाता है, तो एक अच्छा खासा intraday मोमेंटम हम लोग को टैनला के अंदर भी देखने के लिए मिल सकता है। मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा सन फार्मा। सन फार्मा के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि डबल वन फाइव फोर का जो लेवल है उसको ये कंटिन्यूअसली ट्राई कर रहा है ब्रेक करने का पिछले दो तीन दिन से, लेकिन अभी तक सक्सेसफुली ब्रेक नहीं कर पाया है। यही सेम लेवल पहले भी इसके लिए रेजिस्टेंस का काम कर चुका है। और ट्रेडर्स यहाँ पर अब हम लोग कह सकते हैं कि काइंड ऑफ रिवर्सल पैटर्न हम लोग को देखने के लिए मिल रहा है। स्टॉक के अंदर वॉल्यूम्स भी ज्यादा है, तो ऐसे में मंडे के दिन अगर यहाँ पर ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा intraday मोमेंटम हम लोग को इसके अंदर भी जनरेट होता हुआ नजर आ सकता है। मंडे के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा टाइटन। टाइटन के अंदर ट्रेडर्स बहुत ही सिंपल सी एनालिसिस है। हम लोग देख सकते हैं कि स्टॉक के अंदर बहुत ही अच्छे मोमेंटम के साथ में बाइंग ऑलरेडी हम लोग को देखने के लिए मिल चुका है, लेकिन अब ये जो स्टॉक है वो कंटिन्यूअसली आकर के इस जोन पर सपोर्ट लेते हुए हम लोग को नजर आ रहा है। साथ ही में आज लास्ट के intraday सेशन में हम लोग देख सकते हैं कि एक अच्छे वॉल्यूम के साथ में यहाँ पर हम लोग को थोड़ा सा फॉलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए नजर आया है। तो इसीलिए अगर ये मंडे के दिन अपने इस नेकलाइन को ब्रेक करता है तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा intraday फॉल हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग इसे भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। और मंडे के लिए मेरा आखिरी intraday स्टॉक रहेगा सीमेंस। इसके अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। स्टॉक जो है वो ऑलरेडी आकर के बार बार यहीं पर सपोर्ट लेते हुए हम लोग को दिख रहा है। तो इसीलिए अगर इसका ब्रेकडाउन हम लोग को देखने के लिए मिलता है तो एक अच्छा खासा intraday फॉल हम लोग को इसके अंदर भी देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन ट्रेडर्स अगर इसके अंदर सपोर्ट के आसपास से ही बाइंग स्ट्रेंथ हम लोग को देखने के लिए मिलता है तो 3854 के ऊपर में हम लोग इसके अंदर बाइंग साइड का भी ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। तो मंडे के लिए आप लोग इन सारे intraday स्टॉक को अपने रडार पर रख सकते हैं। I know traders की मैंने ज्यादा intraday स्टॉक का एनालिसिस आप लोगों के साथ शेयर कर दिया है और कुछ लोगों को इससे थोड़ी सी दिक्कत भी हो रही है, तो आप लोग अपने हिसाब से इनमें से पांच या छह best intraday स्टॉक को चुन सकते हैं। और ट्रेडर्स मेरे लिए भी ये बहुत ही ज्यादा आसान रहेगा कि मैं आप लोगों के साथ कम ही intraday स्टॉक का एनालिसिस शेयर करूं, लेकिन थोड़ा सा समझा कीजिए, हर तरह के लोग को हर एक प्राइस रेंज में ट्रेड करना पसंद होता है। तो I hope आप लोग इसी तरह से अपने सपोर्ट को बनाए हुए रखिएगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।